नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि गुरुवार के दिन करें हल्दी और आटे का ये उपाय, अटका हुआ धन आ सकता है वापस। दोस्तों मैं हूं राजा मिश्रा और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करता हूं और आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले आपसे ये निवेदन करता हूं कि यदि अभी तक आपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को नहीं पढ़ा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप जाने से पहले एक बार ज़रूर पढ़ लें, वो आपके लाइफ के लिए, ज़िंदगी के लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करता हूं और आपको बताता हूं। दोस्तों ज्योतिष में बताए गए नौ ग्रहों में से एक है गुरु यानी बृहस्पति। इस ग्रह को भाग्य का कारक माना जाता है। जिन लोगों की कुंडली में बृहस्पति की स्थिति अच्छी होती है वे सभी सुख प्राप्त करते हैं, उनको सारे सुख की प्राप्ति होती। जबकि ग्रह गुरु की अशुभ स्थिति की वजह से भाग्य का साथ नहीं मिल पाता और इस कारण कार्यों में आसानी से सफल नहीं हो पाते। लोग मेहनत तो करते हैं लेकिन कमजोर गुरु की वजह से धन लाभ नहीं मिल पाता, पैसा मिलते मिलते अटक जाता है। यहाँ आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे उपाय जिनसे गुरु ग्रह के सभी दोष को आप दूर कर सकते हो और धन लाभ से मिलने वाली संभावनाएं भी बढ़ सकती है। दोस्तों हमारे पास जो पहला उपाय है वो है कि हर गुरुवार गेहूं के आटे में थोड़ी सी हल्दी मिलाएं और फिर गाय को खिलाएं। ये उपाय अपने घर के बाहर ही करें। ऐसा करने पर गुरु ग्रह के दोष खत्म हो सकते हैं और अटका हुआ धन आपका वापस मिल सकता है। दूसरा जो उपाय है वो ये है कि जहां चींटियां हो रही हो वहां गेहूं के आटे में हल्दी मिलाकर डाल दें। इस उपाय से भी आपको धन की प्राप्ति होगी और पुण्य की भी प्राप्ति होगी। तीसरा जो उपाय है वो ये है कि हनुमान जी के सामने गेहूं के आटे का दीपक जलाएं। गेहूं के आटे का दीपक जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। दीपक बनाने के लिए आटे में थोड़ा पानी डालें और आटा गूंथ लें। इसके बाद आटे की छोटी-छोटी गोलियां बना लें। दोस्तों हमारे पास एक और उपाय है, वो मैं आपको बता देता हूँ। वो उपाय ये है कि किसी गरीब व्यक्ति आटे का, किसी गरीब व्यक्ति को आटे का दान करें। आटे के साथ ही थोड़ी सी हल्दी का भी दान करना चाहिए। इस उपाय से पुराने पापों का असर खत्म हो जाता है और गरीब की दुआओं से भाग्य की सारी बाधाएं दूर हो जाती है और आपकी अटकी हुई जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल जाते हैं। दोस्तों दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और छोटी वीडियो है और मैंने अच्छे से आपको बताई शॉर्ट में और बहुत उत्तम तरीका बताया। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और उससे पहले आपको एक बात और बता दूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिखा हुआ है उसे आप ज़रूर एक बार पढ़ लें, वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। दोस्तों सब्सक्राइब के साथ साथ इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।